Hello student, Ramratan study YouTube channel में आपका स्वागत है। मैथ में परसेंटेज सवालों को हल करेंगे और इससे पहले हम दो वीडियो अपलोड कर चुके हैं जिसमें हमने इकतीस क्वेश्चन करा चुके हैं, ठीक है। उसके आगे आज हम बत्तीस नंबर से क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर हम प्रश्नों को हर टाइप के प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है, और बिल्कुल क्रम से क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। तो देखिए अगले नंबर का क्वेश्चन, सवाल नंबर देखिए बत्तीस वाला। तो बत्तीस नंबर का क्वेश्चन देखें, कह रहा कि दो संख्याओं का योग पहली संख्या का अट्ठाईस बटे पच्चीस है। दो संख्याओं का योग पहली संख्या का अट्ठाईस बटे पच्चीस है, तो दूसरी संख्या पहली संख्या की कितनी प्रतिशत है? तो आइए देखते हैं। दो संख्याओं का योग पहली संख्या का अट्ठाईस बटे पच्चीस है, अट्ठाईस बटे पच्चीस। जो दो संख्याओं का योग है वो पहली संख्या का अट्ठाईस बटे पच्चीस है। इतना तो मालूम होना चाहिए कि जो अकेली संख्या होगी वो कम होगी और जो दो संख्याओं का योग होगा वो पहली संख्या से क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो इन दोनों में पहली छोटी संख्या कौन सी है, नीचे वाली। अगर हमने मान लिया कि पहली संख्या क्या है, पच्चीस है, तो पहली संख्या यदि पच्चीस है तो वो कह रहा है कि दूसरी संख्या पहली संख्या का अट्ठाईस बटे पच्चीस है। अगर पहली संख्या हमने पच्चीस मानी, जो दूसरी संख्या प्राप्त होगी वो अट्ठाईस बटे क्या होगी, पच्चीस। पहली संख्या का अट्ठाईस बटे पच्चीस, दूसरी संख्या पहली संख्या क्या है, ये पहली संख्या हो गई, दूसरी संख्या पहली संख्या क्या है, अट्ठाईस बटे पच्चीस। तो ए से ए से कट दिया हमने, पच्चीस से पच्चीस, तो यहाँ पर क्या आ गया, अट्ठाईस। यानी जो अट्ठाईस प्राप्त हुआ वो दोनों संख्याओं का योग प्राप्त हुआ, पहली और दूसरी संख्याओं का योग क्या है, अट्ठाईस। पहली और दूसरी संख्या का योग अट्ठाईस है, जिसमें पहली संख्या हमारी क्या है, पच्चीस। अगर पहली संख्या इसमें पच्चीस है तो दूसरी संख्या अट्ठाईस में से पच्चीस जाएगा तो दूसरी संख्या कितनी बचेगी, तीन होगी। तो वो कह रहा कि दूसरी संख्या पहली संख्या की कितनी प्रतिशत है।
दूसरी संख्या दूसरी संख्या क्या है? तीन। पहली संख्या की जिसके साथ का की लग जाए वो नीचे आएगा, पहली संख्या क्या है? पच्चीस। और प्रतिशत में बदलना तो सौ से गुणा कर देंगे, पच्चीस चौके सौ और चार तिया कितना? बारह परसेंट। तो वो दूसरी संख्या पहली संख्या कितने परसेंट है? बारह परसेंट। ए इसका आंसर हो जाएगा। देखिए तैंतीस नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा, कह रहा कि एक टीम ने चालीस खेल खेले और उनमें से चौबीस जीते, तो उसने पूछा कि जीते गए खेलों का प्रतिशत क्या है। टोटल खेल किसने खेले उसने? चालीस। टोटल चालीस खेल खेले और जीते कितना है? चौबीस। यानी चालीस खेल खेला, चालीस में से चौबीस जीता, तो जीतने का प्रतिशत यानी चौबीस जीता कितने में से? चालीस में से। और प्रतिशत में बदलना तो सौ से गुणा करा देंगे, जीरो से जीरो, चार से चौबीस को काटेंगे छः बार, छः का गुणा दस में तो कितना आ जाएगा? साठ परसेंट। यानी जीते गए खेलों का जो प्रतिशत है वो हो जाएगा हमारा साठ परसेंट। सी इसका आंसर हो जाएगा। चौबीस नंबर का देखो क्वेश्चन क्या कह रहा, सॉरी चौंतीस नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा कि वार्षिक परीक्षा में महुआ को गणित में सुप्रिया से दस परसेंट कम, एक है महुआ और एक है सुप्रिया, यानी महुआ ने दस परसेंट कम नंबर प्राप्त की, किससे? सुप्रिया से। तो देखिए सवाल नंबर चौंतीस, तो दस परसेंट की फ्रैक्शन क्या हो जाएगी? एक बटे दस। यदि सुप्रिया ने दस नंबर प्राप्त किए तो दस का दस परसेंट कम यानी एक कम किसने प्राप्त किया? महुआ ने। तो महुआ ने कितने प्राप्त किए होंगे? नौ। फिर से सुनो क्या कह रहा सवाल, कह रहा कि वार्षिक परीक्षा में महुआ को गणित में सुप्रिया से दस परसेंट कम अंक मिले। यदि सुप्रिया को मिले दस नंबर तो दस का दस परसेंट यानी एक कम, तो दस में से एक कम यानी नौ, तो नौ नंबर किसको मिले होंगे? महुआ को। लेकिन महुआ को नौ नंबर नहीं मिले, वो कितना कह रहा हो? इक्यासी नंबर मिले। तो नौ यूनिट का मान इक्यासी, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा? नौ। तो यहाँ टोटल दस है, तो सुप्रिया को दस गुणे नौ यानी कितना नंबर नंबर मिला होगा? सुप्रिया का नंबर होगा नब्बे। ए आंसर इसका हो जाएगा। देखो पैंतीस नंबर का क्वेश्चन, पैंतीस नंबर का क्वेश्चन अच्छे से समझना, उसकी भाषा को समझना क्या कह रहा, ठीक है। यदि आप जल्दी पढ़ोगे तो नहीं समझ पाओगे। जूस की सप्लाई पैंतीस दिन चलती है, यदि जूस की सप्लाई पैंतीस दिन चलेगी यदि, या चलती है यदि, यदि मतलब कब चलती है? यदि उसका प्रयोग चालीस परसेंट बढ़ जाए, यानी चालीस परसेंट बढ़ जाए तब वो पैंतीस चलती है, पैंतीस दिन चलती है। यानी चालीस परसेंट की फ्रिक्शन दो बटे पाँच, यानी पहले जूस की सप्लाई कितने दिन चलती थी? पहले चलती थी पाँच दिन, अब चालीस परसेंट बढ़ गया, यानी पाँच का चालीस परसेंट यानी दो दिन बढ़ गया, अब कितने दिन? सात दिन चलेगी। लेकिन चालीस पहले थी पाँच, पाँच का चालीस पर यानी दो बढ़ गया, यानी पहले पाँच दिन चलती थी, चालीस परसेंट बढ़ गया यानी दो दिन और बढ़ गया, अब कितने दिन चल रही? सात दिन। वो कह रहे चालीस परसेंट बढ़ने के बाद सात दिन नहीं चलती, वो कितने दिन चलती है? पैंतीस दिन चलती है। फिर से सुनो, जूस की सप्लाई पैंतीस दिन चलती यदि उसका प्रयोग चालीस परसेंट बढ़ जाता। पहले प्रयोग पाँच दिन होता था, अब पाँच का चालीस परसेंट बढ़ गया यानी दो बढ़ गया। पहले पाँच चलता था, पाँच में दो और जोड़ देंगे, अब सात दिन चल रहे, सात दिन ना दे रहा सवाल में कितने दिन चलती है? पैंतीस दिन चलती है। तो सात का मान पैंतीस यूनिट, तो एक का मान हो जाएगा सात पन्ने पैंतीस। तो पहले पूछा उसने कि जूस की उतनी मात्रा कितने दिन चलेगी, तो इसमें कितने का गुणा करा देंगे हम? पाँच का करा देंगे, तो पचम पच्चीस। तो जूस की उतनी मात्रा कितने दिन चलेगी? पच्चीस दिन चलेगी, यानी इसका ए आंसर हो जाएगा। सवाल नंबर पैंतीस के बाद देखें छत्तीस नंबर का। देखिए छत्तीस नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा, कह रहा कि कमल के पास कुछ सेब हैं, उसने जितने खाए उससे चालीस परसेंट अधिक बेच दिए, यदि उसने सत्तर सेब बेचे तो उसने कितने सेब खाए। तो देखिए सवाल चालीस परसेंट सवाल नंबर है छत्तीस नंबर का। चालीस परसेंट की फिक्सन क्या होती है? दो बटे पाँच। वो क्या कमल के पास कुछ सेब थे, पता नहीं कितने सेब थे, उसने जितने खाए उससे चालीस परसेंट अधिक क्या कर दिए? बेच दिए। मान लो उसने पांच सेब खाए, खाए कितने हैं? पाँच, तो पाँच का चालीस परसेंट यानी दो अधिक, तो बेच कितने दिए उसने? सात। जितने कह रहा उसने खाए उससे चालीस परसेंट अधिक तो उसने बेच दिए। यदि उसने पाँच खाए हैं तो पाँच का चालीस परसेंट यानी दो अधिक, तो उसने बेचे कितने होंगे? सात। लेकिन सवाल में सात नहीं बेचे, सवाल में कितना कह रहा है उसने सत्तर से बेचे, सात का मान सत्तर, तो एक का मान कितने यूनिट हो जाएगा? दस यूनिट। तो यहाँ पर उसने खाए कितने? पाँच यूनिट, और एक यूनिट का मान दस है, तो पाँच का पूछा पाँच गुणे दस यानी पचास सेब हो जाए। तो उसने सेब कितने खाए? पचास, इसका हो जाएगा पचास आंसर। छत्तीस के बाद देखें सैंतीस नंबर का क्वेश्चन। सैंतीस नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा, कह रहा एक कक्षा में बत्तीस लड़कियां हैं और लड़कियों और लड़कों का अनुपात सोलह अनुपात नौ है, तब कक्षा में कितने प्रतिशत लड़कियां हैं। देखिए बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो दिया गया है वो देगा लड़कियों और लड़कों का सोलह अनुपाते नौ। हमने बॉयज़ और गर्ल्स उसमें दिया है गर्ल्स और बॉयज़, तो आगे पीछे लिख दिया, समझ में आई बात को? नहीं तो आप सीधे सीधे देखो, वो कह रहा कि लड़कियों और लड़कों का अनुपात, तो लड़कियों का अनुपात कितना है सोलह और लड़कों का कितना है नौ, ठीक है। तो कक्षा में कितने प्रतिशत लड़कियां हैं? अब कक्षा में बत्तीस लड़कियां हैं, इससे हमें कोई मतलब, हमें प्रतिशत निकालना तो हम निकाल लेंगे। किसका प्रतिशत पूछा इसमें? कह रहा है कक्षा में कितनी लड़कियों का प्रतिशत। अगर टोटल देखा जाए तो कितने यूनिट हो रहा है यहाँ पर, टोटल देखा जाए तो पच्चीस, सोलह और नौ कितने स्टूडेंट हो गए पच्चीस, पच्चीस में से गर्ल्स कितनी है सोलह, टोटल स्टूडेंट हो गए पच्चीस, बॉयज और गर्ल्स कितने हो गए पच्चीस, पच्चीस में गर्ल्स कितनी है सोलह है, और प्रतिशत में पूछा तो बस सौ से गुणा करा देंगे, पच्चीस चौके सौ, सोलह चौके चौंसठ, ठीक है। बत्तीस से हमें कोई लेना देना नहीं, यदि बत्तीस में मान निकाल के रखोगे तो भी आंसर आ जाएगा, लेकिन डायरेक्ट हो रहा तो अब डायरेक्ट आप निकाल सकते हो, यानी इसका आंसर आ जाएगा, गर्ल्स की संख्या आ जाएगी चौंसठ परसेंट, सी इसका आंसर हो जाएगा। अड़तीस नंबर का क्वेश्चन दिखे, अड़तीस नंबर का क्वेश्चन कह रहा है किसी परीक्षा में साठ परसेंट विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए और अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या कितनी है चार सौ है, तो परीक्षा में बैठने वाले कुल विद्यार्थियों की संख्या क्या है? साठ परसेंट विद्यार्थी पास हुए, तो देखिए साठ परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है तीन बटे पाँच। कैसे? साठ परसेंट हटाएंगे नीचे आएगा सौ, ए से ये कट गया, दो से काटेंगे तीन बार, दो से काटेंगे पाँच बार, तो साठ परसेंट की फ्रैक्शन क्या होगी तीन बटे पाँच। इस सवाल को देखो कैसे सॉल्व करेंगे हम, समझे कुल स्टूडेंट मान ली कितना, कुल स्टूडेंट मान लिए, कुल स्टूडेंट मान लिए पाँच, टोटल स्टूडेंट है पाँच, पाँच में से साठ परसेंट विद्यार्थी पा, पास हुए, कुल स्टूडेंट है पाँच, पाँच विद्यार्थी में से साठ परसेंट पास हुए, यानी पाँच का साठ परसेंट, तो तीन विद्यार्थी तो क्या हो गए पास हो गए। टोटल स्टूडेंट थे पाँच, पाँच में से तीन पास हो गए, तो बताइए फेल कितने हो गए होंगे दो। लेकिन सवाल में फेल की संख्या दो नहीं है, सवाल में फेल कितने हो गए बेटा, वो कह रहा चार सौ, ठीक है। अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों यानी फेल या अनुत्तीर्ण विद्यार्थियों की संख्या कितनी है चार सौ, दो यूनिट बराबर चार सौ, तो एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा दो सौ, एक यूनिट का मान दो सौ, तो कुल विद्यार्थियों की संख्या पूछी है, एक यूनिट का मान दो सौ, तो टोटल स्टूडेंट कितने थे पाँच यूनिट, तो पाँच गुणे दो सौ कर देंगे तो आ जाएगा एक हज़ार आंसर, इसका आंसर हो जाएगा डी आंसर, ठीक।
उनतालीस नंबर का सवाल देखिए क्या कह रहा, कह रहा एक विद्यालय में 800 छात्र हैं, यदि 30% छात्र लड़कियां हैं, 800 स्टूडेंट में से 30% लड़कियां हैं, तो विद्यालय में कितने लड़के हैं? 800 में से 30% लड़कियां हैं, तो लड़कों की संख्या पूछिए। देखिए जरा कैसे सॉल्व करेंगे। 30% की फ्रैक्शन क्या होती है? तीन बटे दस। कैसे होती है? तीस, तीस परसेंट की फ्रैक्शन क्या होती है? तीन बटे दस। कैसे? तीस परसेंट राय नीचे आएगा सौ, जीरो से जीरो कितना आ जाएगा? तीन बटे दस। ठीक है, तो वो कह रहा एक विद्यालय में 800 छात्र, यदि 30% छात्र गर्ल लड़कियां हैं, तो देखिए कुल छात्र कितने मान लिए हमने, कुल छात्र मान लिए हमने 10। 10 का 30% निकालेंगे तो गर्ल्स कितनी हो जाएंगी? 3, क्योंकि 30% गर्ल्स है, तो 10 स्टूडेंट में से गर्ल्स की संख्या कितनी आ गई? 3, तो बॉयज़ की कितनी हो जाएगी? 10 में से 3 घट जाएगा तो 7 बॉयज़ हो जाएगा। लेकिन कुल संख्या यहाँ पर 10 नहीं है, सवाल में कितना कह रहा? 800। 10 यूनिट का मान 800, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा? 80। तो इसमें इन्होंने पूछा है कि विद्यालय में कितने लड़के हैं, एक यूनिट बराबर कितने? 80, तो यहाँ 7 यूनिट है, तो 80 गुणे 7 करने आठ सत्ते छप्पन, यानी बॉयज़ की संख्या आ जाएगी 560, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी। 40 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा, वो कह रहा कि एक गांव में 30% लोग शिक्षित हैं, एक गांव में 30% लोग शिक्षित हैं, यदि गांव में कुल संख्या 6600 हो तो अशिक्षित लोगों की संख्या क्या है? तो देखिए 30% की फ्रैक्शन क्या होती है? तीन बटे दस, यानी कुल, कुल लोग हम कितने मान लेंगे? 10 हैं। उस गांव में कुल लोग कितने हैं? 10। 10 आदमियों में से या 10 लोगों में से 10 में से 30% लोग शिक्षित हैं, यानी 10 का 30% लोग निकालेंगे तो 3 लोग क्या हो जाएंगे? शिक्षित हो जाएंगे। शिक्षित 10 में से 3 यानी पढ़े लिखे यानी शिक्षित हैं, तो अशिक्षित कितने हो जाएंगे? अशिक्षित हो जाएंगे 7। लेकिन गांव में कुल संख्या 10 नहीं कह रहा, वो सवाल में कह रहा 6600, तो यहाँ कुल संख्या कितनी है? 10, लेकिन 10 नहीं कह रहा, 6600 है, तो 10 यूनिट का मान 6600, तो एक यूनिट का मान क्या हो जाएगा? 660। एक यूनिट का मान 660। तो वो पूछ रहा अशिक्षित लोगों की संख्या कितनी है, तो एक यूनिट बराबर 660, तो अशिक्षित कितने? 7। इसमें 660 से हम गुणा करा देंगे, जीरो सात छः बयालीस की दो, हासिल लाइन चार, सात छः बयालीस और चार छियालीस, चार हजार छः सौ बीस, यानी इसका बी आंसर हो जाएगा। देखिए इकतालीस का क्या कह रहा, कह रहा कि एक ग्राम पंचायत संस्था में पाँच सौ चौहत्तर नाम गरीबी रेखा से नीचे है। एक ग्राम पंचायत में कोई संस्था है, उसमें पाँच सौ चौहत्तर नाम गरीबी रेखा से नीचे आते हैं। यदि गांव में चौदह परसेंट लोग गरीबी रेखा से नीचे आते हैं तो गांव में कुल संख्या कितनी है? चौदह परसेंट गरीबी रेखा से नीचे आते हैं और गरीबी रेखा से जो नीचे हैं वो कितने हैं? पाँच सौ चौहत्तर। तो सीधे सीधे चौदह परसेंट बराबर हम पाँच सौ चौहत्तर कर देंगे तो आंसर निकल आएगा, या फ्रैक्शन से करेंगे तो देखो चौदह परसेंट का मान कितना होता है? सात बटे पचास। कैसे? चौदह परसेंट हटाए नीचे आएगा सौ, दो से काटें दो सत्ते चौदह और यहाँ आ जाएगा पचास। मान लो कुल संख्या हमने कितनी मान ली? पचास है। ग्राम पंचायत में हमने मान ली कुल संख्या कितनी मान ली? पचास। पचास संख्या में से चौदह परसेंट लोग गरीबी रेखा के नीचे हैं, तो पचास का चौदह परसेंट यानी सात लोग क्या है गरीबी रेखा से नीचे, गरीबी रेखा से क्या है नीचे। लेकिन सात लोग नहीं है गरीबी रेखा से। सवाल में कितना कह रहा है? फाइव सेवन फोर। यहाँ से निकाला सात आ रहा गरीबी रेखा से नीचे, लेकिन सात नहीं है। सवाल में कितना कह रहा है? पाँच सौ चौहत्तर। तो एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा? पाँच सौ चौहत्तर बटे सात, क्योंकि सात यूनिट बराबर पाँच सौ चौहत्तर, तो एक यूनिट बराबर देखो क्या हो जाएगा, काटो जरा इससे सात से, सात छंग क्या हो जाएगा ब्या सात नम सत्ते उन्नीस सात सात अट्ठे छप्पन, आठ बार जाएगा, सात अट्ठे छप्पन, यहाँ बचा चौदह और सात दूनी चौदह, तो सात यूनिट बराबर पाँच सौ चौहत्तर, तो एक यूनिट बराबर कितना हो जाएगा? एट्टी टू या बयासी हो जाएगा। तो इन्होंने पूछा है यहाँ पर कुल संख्या, तो कुल संख्या कितनी है? पचास। तो एक यूनिट बराबर बयासी, तो यहाँ पचास यूनिट है, तो बयासी गुणे कितना कर देंगे? पचास, तो आएगा जीरो, पाँच दूनी दस की जीरो, वहाँ से लगेगा आठ पंचालीस और एक इकतालीस, यानी चार इकतालीस, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, इकतालीस के बाद सवाल नंबर देखें बयालीस। सवाल नंबर देखिए बयालीस क्या कह रहा है? कह रहा है कि एक संस्था में दो हज़ार दस कर्मचारी हैं, एक संस्था में दो हज़ार दस कर्मचारी हैं, उनमें से तीस कर्मचारियों को अलग जगह तबादला कर दिया। एक संस्था में दो हज़ार दस कर्मचारी हैं, उनमें से तीस कर्मचारियों को अलग जगह भेज दिया गया, तबादला कर दिया गया। तो ऐसे कितने कर्मचारी हैं जिनको अलग जगह भेजा यानी तबादला किया गया है? तो तीस परसेंट लोगों को किया गया, तो तीस परसेंट की फ्रिक्शन देखिए क्या होती है, तीन बटे दस। तो हमने माचा कुल कर्मचारी कितने हैं, कुल कर्मचारी हैं दस। दस में से तीस परसेंट का तबादला हुआ, दस का तीस परसेंट यानी तीन का क्या हो गया तबादला, यानी दूसरी जगह भेज दिया गया।
तो तबादले वाली संख्या पूछे कितने को भेज दिया, लेकिन यहाँ पर कुल कर्मचारी दस है, लेकिन दस नहीं कह रहा, सवाल में कितना कह रहा कि कुल कर्मचारी कह रहा दो हज़ार दस है, तो दस यूनिट का मान दो हज़ार दस, तो एक यूनिट का मान क्या हो जाएगा, जीरो से जीरो दो सौ एक, एक यूनिट बराबर दो सौ एक, तो तबादले वाली संख्या कितने, तीन यूनिट है, तो इसमें कितने का गुणा करा, दो सौ एक का, तीन का गुणा एक में करा तो जीरो तीन और तीन दूनी छः, यानी जिन जितने लोगों का तबादला या जितने कर्मचारियों का तबादला हुआ है उनकी संख्या कितनी आ गई, छः सौ तीन। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। ठीक है, देखिए 43 नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा, कह रहा बंगलुरु से चेन्नई के रेल टिकट की कीमत 20% बढ़ाकर छः सौ रुपये हो गई। जब हमने 20% की वृद्धि कर दी तब उसका वैल्यू कितनी हो जाती है, छः सौ रुपये। छः सौ रुपये कब होती है, जब हम 20% बढ़ा देते हैं, तो पहले कम होगी ना, जो छः सौ रुपये मान दिया वो 20% बढ़ा करके दिया, यानी पहले टिकट का मान क्या होगा, कम होगा। तो देखिए 20% की फ्रिक्शन क्या होती है, 20% की फ्रिक्शन होती है एक बटे पाँच, यानी पहले जो टिकट था, पहले टिकट कितने का था, पहले टिकट था पाँच रुपये का, पाँच रुपये बीस परसेंट बढ़ा दिया, यानी पाँच का बीस परसेंट यानी एक की वृद्धि कर दी, यानी अब टिकट कितने का हो गया, अब टिकट हो गया छः रुपये का। लेकिन वो क्या वृद्धि के बाद छः रुपये का नहीं कह रहा, वो सवाल में कितना कह रहा, छः सौ रुपये का हो गया। तो छः यूनिट का मान छः सौ, तो एक यूनिट का मान कितना हो जाएगा, सौ। एक यूनिट बराबर सौ, तो यहाँ पाँच यूनिट है तो पाँच गुणे सौ, यानी इसका आ जाएगा पाँच सौ आंसर। ठीक है ना, तो इसका हो जाएगा डी आंसर हो जाएगा। ठीक है, चवालीस नंबर का। ठीक है, तो चवालीस नंबर का देखो, यदि चौबीस कैरेट सोने में सौ प्रतिशत शुद्धता होती है, चौबीस कैरेट का जो सोना होता है उसमें सौ परसेंट शुद्ध होती है, तो वो कह रहा बाईस कैरेट सोने में कितनी शुद्धता होगी। टोटल कितने कैरेट का होता है, चौबीस कैरेट का। चौबीस कैरेट की जगह वो कितने में पूछ रहा, बाईस, और प्रतिशत में कितने का कर देंगे, यहाँ पर सौ का गुणा कर देंगे। चौबीस कैरेट में तो सौ परसेंट शुद्धता होती, तो उसने पूछा बाईस कैरेट में, यानी बाईस चौबीस में से कितना पूछ रहा, बाईस का पूछ रहा कितनी प्रतिशत है, और प्रतिशत में सौ से गुणा करा देंगे। दो से काटो कितनी बार, ग्यारह बार, दो से काटेंगे कितनी बार, यहाँ पर हो जाएगा कितनी बार, बारह बार। चार से काटो चार तिया बारह, चार से काटेंगे कितनी बार, यहाँ पर पच्चीस बार। ग्यारह पाँच पचपन की पाँच हासिल पाँच, ग्यारह दूनी बाईस और पाँच कितना, सत्ताईस बटे कितना, तीन। अब देखें जरा तीन का भाग किसमें देंगे हम, सत्ताईस में देंगे, तो तीन नंबर सत्ताईस, यहाँ पर बचा तीन एकम तीन, तो जी आएगा नाइन्टी वन, बी ऑप्शन देखिए ninety one two upon three percent. जब इसको आप सॉल्व करोगे तो ninety one upon ninety one से टू अपॉन थ्री परसेंट इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि इसके नीचे क्या दिया गया है आपका, थ्री दिया गया, ठीक है। इसे इसको भाग करके आप कर सकते हो। पैंतालीस नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा, कह रहा है कि एक अयस्क में 25% सीसा है, एक अयस्क में 25% सीसा है, 80 किलोग्राम सीसा पाने के लिए कितने किलोग्राम अयस्क। देखिए जो भी धातुएं अयस्क से प्राप्त होती हैं, ठीक है ना, तो एक अयस्क में 25% सीसा है तो 25% की फ्रैक्शन देखिए क्या होती है, एक बटे चार, ठीक है। कुल अयस्क कितना हो गया, कुल अयस्क हो गया हमारा चार। इस टोटल अयस्क है चार, इस अयस्क में 25% सीसा है, यानी चार का 25% एक क्या हो जाएगा, सीसा। लेकिन वो कह रहा है सीसा एक नहीं प्राप्त करना, वो सीसा कितना प्राप्त करने को कह रहा है, अस्सी के जी, यानी एक यूनिट का मान अस्सी के जी, तो यहाँ कुल अयस्क चार यूनिट है, तो चार गुणे हम कितना करा देंगे, अस्सी, यानी आठ चौके बत्तीस, ठीक है। तो यदि हमें अस्सी के जी सीसा प्राप्त करना हो तो तीन सौ बीस के जी हमें क्या चाहिए, अयस्क चाहिए, यानी इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर का।